हालो बच्चो वेलकम तो आई यूट्यूब चैनल तो आज हम करेंगे स्टैंडर नाइन्थ मैच्वन अलजेब्रा का चैप्टर नबर सेवन जिसका नाम है स्टेटिस्टिक्स हम लोग इसका प्रैक्टिस सेट 7.3 कर चुके हैं आज हम शुरू करेंगे प्रैक्टिस सेट 7.4 7.1, 7.2, 7.3 में हमने काफी कॉंसेट्स कवर कर लिये हैं अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लीज देख लीजिए ताकि आपको प्रैक्टिस सेट 7.4 अच्छे समझ में आ जाएं यहाँ पे आएक बाजू में एक लिंक आएगा वो लिंक पे क्लिक कीजिए इस पे क्लिक करोगे तो आपको 9th Standard Algebra के सारे वीडियोज मिल जाएंगे, Geometry के वीडियोज देखने हैं तो भी टेंशन नहीं है, सब्सक्राइब कर दो चैनल को और वहाँ पे प्लेलिस सेक्षन में आपको Geometry का भी प्लेलिस मिल जाएगा, ठीक है, प्रैक्टिस सेट 7.4 में कुछ theory यूज होने वाला है, वो theory पहले देख लेते हैं, टेक्स्बूक में आ जाईए, वहाँ पे लिखा है less than cumulative frequency, less than the upper class limit, अब यह नाम देखके तो यह लगता है, भाई यह क्या बोल रहा है, यह तो बहुत hard होने वाला है, ठीक है, बिलकुल tension मतलो, अभी खाली यह यह व जो है वो upper class limit है, क्या है, upper class limit, तो हमको frequency भी पता है, upper class limit भी पता है, यह जो word है less than, सिर्फ यह word यहाँ पे important है, ठीक है, इसलिए इतना बड़ा नाम देखके डरने की ज़रूरत नहीं है, हमको सिर्फ यह less than में interest है, उसी से हम लोग यह पूरा देखेंगे, यह नाम पता होन चाहिए, लेकिन यह नाम याद करना भी बहुत easy है, ठीक है, तो अब less than, कहां काम आता है, वो देख लो, let's say आपको यह example दिया हुआ है, textbook वाला ही ले ले लेते हैं, the following information is regarding marks in mathematics obtained out of 40, 40 mark का paper है, उसमें से जो marks आये हैं, वो यहाँ पे table में दिये हुए, मतलब 0 से लेके 10 mark कित students को आये, 20 से 30, 20 students got it, and 30 से 40, 16 students got it, when you add all these frequencies together, you get 50, because there are 50 students, ठीक है, 9th standard के ही marks है, तो यह सब दिया हुआ है, उसके बाद सवाल देखू, क्या पूछा है, from the table, fill in the blanks in the following statements, for class interval 10 to 20, मतलब यह वाला, the lower class limit is, यह 10 to 20 में हमको पता है, जो छोटा है, यह वो lower class, यह 20 क्या है, अपर class, तो lower class limit क्या आ जाएगा, lower class limit आ जाएगा, बताओ जल्दी से 10, and upper class limit क्या आएगा, 10 to 20 का ही देखने का खाली, upper class limit आएगा 20, easy था, अब पूछा है, how many students obtained marks less than 10, less than 10 मतलब उनको 0 से 10 marks आये होंगे, है ना, तो less than 10 कितने है, total 2 students है, तो हम लोग यहाँ पर लिख देंगे, देखो, 2 दिया हुआ है अलड़ी, लिखने की ज़रूरत नहीं है, next है, how many students obtained marks less than 20, 20 से कम marks, देखो बच्चों, यहाँ पे न, यह जो दिया है, 10 से 20, 12 students है, लेकिन question क्या दिया है, वो ठीक से समझो, question बोल रहा है, less than 20, जो बच्चों को 10 से कम आया है, वो भी तो less than 20 है न, यह जो दो बच्चे है, इनके भी marks 0 से 10 के बीच में, उससे फरक नहीं पर दा लेकिन 20 से कम है न, less than 20 है, तो वो भी आएंगे, और यह इदर दिया हुआ है, 10 से 20, 12 students, इनको भी 20 से कम है, तो यह भी people, यह लोग आएंगे क्या, नहीं, यह नहीं आ सकता, विकोज इनके marks कितने है, 20 से लेके 30 तक, तो वो लोग नहीं आएंगे, तो अगर less than 20 बोला, तो यह 12 तो आएंगे, यह 2 भी आएंगे, विकोज इनको भी 20 marks से कम है, तो इदर देखो, इसलिए उसने 2 add क्या हुआ है, 2 प्लस यह 12, यह दोनों आ जाएंगे, तो टोटल कितने बच्चे है, टोटल 14 students है, देखो, 2 प्लस 12, ओके, जिनको less than 20 marks आएं, next question देखो, next question दिया हुआ है, how many students obtain marks, less than 30, अभी 30 से कम, देखो, यह 20 to 30, तो यह 20 बच्चे हैं, जिनको 20 से 30 के बीच में marks आएं, तो यह 20 तो आएंगे, लेकिन यह जो बच्चे हैं, इनको 10 से 20 के बीच में marks आएं, यह मत देखो, 10 से 20 के बीच में marks आएं, मतलब वो 30 से तो कम ही आएं तो यह 12 भी आएंगे, what about these two students, यह दो बच्चों को भी 0 से लिगे 10 marks तक ही आएं, जो भी है, marks जितना भी है, वो 30 से तो कम ही होग जो बच्चों को 20 marks से कम आएं, वो बच्चों को 30 से तो कम ही होगे न, तो यह 14 तो आएगा ही आएगा, ठीक है, प्लस यह वाले जो 20 बच्चे हैं, इनको भी 30 marks से कम आएं, थोड़ा समझो, question समझो, less than 30 बोला है, less than 30 मतलब यह 3 हो आएगा, लेकिन less than 20 हमने already find किया हुआ है 14 बच्चे हैं, तो यह दोनों मिला के 14 थे, और 30 के कम वाले 20 हैं, तो यह 14 प्लस 20 हो जाएगा, कितना आजाएगा, 14 प्लस 20 आजाएगा 34, ओके, अब next question देखो, अब इदम easy हो गया है, how many students obtained marks less than 40, यार 40 marks का तो paper दा, तो पूरी class को ही 40 से तो कम ही आएगा न, कितना अभी scholar बच्चा हो, तो उसको 40 के उपर 50 marks तो नहीं मिलेंगे, extra questions के तो इनम marks मिलते हैं सबके, और कितना भी, dumb वो तो 0 से कम तो मिलेगा ही, तो 40 से कम कितने बच्चों का आएगा, total जितने 50 बच्चे हैं, वो 50, वो तो उनको पता ही है, लेकिन है कहां से आया, देखो, यह जो 34 students यह वाले जो 34, less than 30 वाले, उनको तो 40 से कम आया ही है, प्लस यह 16 बच्चे हैं, इनको भी 40 से कम आया है न, तो मैं बोल सकता हूँ, यह 34 तो आएगा ही, प्लस यह वाले जो 16 बच्चे हैं, वो भी आएंगे, तो कितना होता है, देखो, 34 प्लस 16 आता है, 50, तो यह जो हम कर रहे हैं, आप देखो हर जगे common word क्या है, हर जगे common word है, less than, दिख रहा है, less than, less than, less than, less than, less than, तो less than जब calculate करना हो, तो हम लोग use करते हैं, यह less than cumulative frequency, less than the upper class limit table, अभी less than खाली याद रखो, less than cumulative frequency, ठीक है, यह use करते हैं, अभी यह बार बार add करकर के चेक करना पड़ रहा था इससे अच्छा अगर मैं column बना दूँ यहां पर, जिसमें लिख दूँ less than, तो मुझे यह सारा answer एक ही जटके में मिल जाएगा, तो बस वही करना है, ठीक है, तो एक less than cumulative frequency का हम लोग example ले रहेते हैं, इसका मतलब मैंने आपको already समझा दिया, मतलब क्या है, देखो, यह वाल है जिखने की ज़रुद नहीं है, यह column क्या है, less than type cumulative frequency, क्या है cumulative frequency, देखो हमने निकाला, 2, 14, 34, 50, यही था न, देखो, 2, 14, 34, 50, तो यहां पर लिख दिया, इसके सामने, 0, to 10, के सामने 2, इसके सामने 14, इसके सामने 34, इसके सामने 50, ठीक है, यह frequency नहीं है, यह cumulative frequency है, ओके, ये 2 का मतलब क्या है, cumulative मतलब 1-7, उनको 1-7 करना, तो ये 2 वो आले बच्चे हैं, जिनको 10 मार्ग से कम मिले हैं, ये 14 वो बच्चे हैं, जिनको 10 से 20 के बीच में नहीं मिले, ये 14 वो बच्चे हैं, जिनको 20 मार्ग से less मिले हैं, यह 34 वो बच्चे हैं जिनको 30 marks से less मिले है यह 30 कहां से आया देखो यह रहा 30 दिख रहा है यह 20 marks कहां से आया 20 यह 10 कहां से आया 10 तो इधर क्या लिखेंगे यह 50 students वैसे हैं जिनको 40 marks से कम मिले है less than तो दिख रहा है यह less than यह वाला number है यह क्या है यह upper class limit है न तो मैं इसको बो हो सकता हूँ less than upper class limit यह है क्या यह जो number है वो है cumulative frequency जिसका नाम क्या हो जाएगा cumulative frequency less than यहाँ पर लिमिट तो cumulative frequency less than यह क्या होता है अपर लिमिट देखो यहाँ यहाँ पर cumulative frequency less than upper limit आया समझ में तो यह यूज करके हम लोग यह जो data होगा ना किसको 10 से कम मिला 20 से कम मिला यह बहुत easily calculate कर सकते हैं आया समझ में एक यह बहुत काम की चीज है तो यहाँ पर 7.4 का question देख लो 7.4 में यहाँ पर दिया हुआ है complete the following cumulative frequency table frequency का spelling रॉंग दिया हुआ है बट ठीक है चेक कर ले ना हो class दिये हुई है पूरी यहाँ पर और यहाँ पर frequency दिये हुई है हमको यहाँ पर निकालना है less than type frequency less than type frequency कैसे निकालते हैं देखो less than type मतलब less than यहाँ पर लिमेट यह वाला नंबर क्या है less than 153 तो 5 बच्चे हैं जिनको 150 से 153 के बीच में आया तो अगर मैं बोलू less than 153 कितने बच्चे हैं तो कोई है नहीं न यही 5 है और कोई तो दिख नहीं रहा है यहाँ इसलिए हम लोग ने यहाँ पर 5 लिग दिया next क्या देखो यहाँ पर 153 से 156 ठीक है इसका frequency 7 है हमको लेना है less than type less than मतलब किससे less than हमेशा यह जो upper class होता न उससे less than होता है तो 156 से less than कौन कौन आएंगे देखो यह 7 बच्चे जो है इनको 156 से तो कम ही आया है तो यह 7 तो आएंगे लेकिन यह 5 जो उपर थे उनको तो 153 से भी कम था अगर उनको 153 से कम है higher तो 156 से तो कम ही होगा न तो यह 5 तो इसमें आएंगे ही आएंगे प्लस यह नए 7 बच् 59 से less Shok से आएंगा यह जो 12 यहां पर हो जाएगा 12 से नया 15 15 इतना हो जाएगा 27 फ celebral 27 इए लिग देंगे यह ऐसे ही आगा देखो यहां पर 5 था तो इदर आया फिर 12 इदर आया थिर 27 इदरować 37 इदर आया 42 इदर आएगा C आएगा हमेशा और यहां पे कौन सा नमबर आता है जो भी नयाव रिक्वेंसी होगा वो तो देखो 7 फिर यह 15 फिर यहां पे यह 10 आएगा ठीक है फिर यहां पे देखो यह 5 आएगा 37 प्रस 5 कितना होता है 42 फिर यह कैसे हो जाएगा यहां पे देख लो 42 यहां पे आएगा और यह 3 जो है वो यहां पे आएगा तो 03 दोनों को आड़ करके क्या आया 42 प्लस 03 is 45 यह last में जो total आएगा वो हमेशा यह total के साथ match होगा पर इसका मतलब समझो इसका मतलब समझ लो मतलब क्या है कि less than अभी मुझे अगर find करना है कि 165 से less कितने लोग है तो 165 से less यह सारे add हो जाएंगे 5 प्लस 10 15 15 प्लस 15 30 30 प्लस 7 37 37 प्लस 5 42 देख रहा है 42 तो यह एक एक add करकर के निकालने से अच्छा हम लोग ने उपर उपर वाला यह method follow किया तो हमको यह सारी values मिल गई तो अगर मुझे find करना है 165 से less कितने लोग है तो सीधा 42 मिल गया 162 से less कितने है 37 159 से less कितने लोग है height 27 ओके तो यह table ऐसे आता है बनाते कैसे समझ गया frequency दिया होगा बस एक less than type frequency का column मना के यह वाला method follow करके यहां पर कर देना है पांच बच्चे है जिनका height 150 से 153 के बीच में है 153 के बीच में है 153 से कम तो वो 5 तो less than 153 पांच लोग है चलो कर लो copy notebook में फटा फट से less than type frequency होगे आपना इधर आगे questions होगे और solve कर देंगे हम लोग done अब next बोला है cumulative frequency more than or equal to the lower class limit तो हम लोग को cumulative frequency का निकालना है क्या है वो more than किस से lower class limit से तो यह देखो यह lower class limit है इसके पहले जो भी हम कर रहे थे वो upper class limit से लिना देना था यह वाला lower है तो lower से तो जादा ही हो सकता है जो upper था उससे less हो सकता है जो lower है उससे more हो सकता है ठीक है तो देखो इसे लिए more than the lower class limit तो लिटसे आपको यह table दिया है ऐसे सेम याद है इसके पहले भी यह ही दिया था 2, 12, 20, 16 अगर आपको cumulative frequency more than निकालना है तो कैसे निकालते हैं यह जो भी इनको add करके total आया 50 वो 50 को directly यहाँ पर लिख देते है पहले में ठीक है यह 50 यहाँ पर लिख दिया next में 50 ऐसे लिखा लेकिन यहाँ पर आएगा minus जो भी यहाँ पर था 2, 50 minus 2 हो जाएगा 48 फिर यह 48 ऐसे नीचे आएगा इसमें minus यह इसके उपर वाला frequency देखो यहाँ पर यह 2 इदर minus हुआ था यह 12 इदर minus हुआ similarly यह 20 इदर minus हुआ ठीक है यहाँ पर क्या आएगा 50 यहाँ से आया 48 इदर से 36 इदर से है समझ में पकता ओके चलो मैं इसको बताता हूँ कि इसका मतलब क्या हुआ है यह क्या किया हमने जो टाइम पास किया इदर minus बाला more than मतलब क्या more than मतलब यह बोल रहा है कि ऐसे कितने बच्चे हैं जिसको 0 से जादा marks आए तो सारे बच्चों को 0 या 0 से जादा ही आएंगे ना 0 से कम तो marks पॉसिबल नहीं है negative marking होता नहीं है के लेवल में स्कूल में इसलिए देखो more than or equal to बोला है तो 0 या 0 से जादा equal to 0 या 0 से more ऐसे कितने बच्चे हैं तो क्लास में 50 बच्चे हैं पच्चासों बच्चों को 0 या 0 से जादा ही आए होगा तो accumulated frequency वही तो बोल रहा है 50 students got 0 or more than 0 marks फिर यह next 48 से जादा आया अब देखो 2 बच्चों को 10 से कम आया था total 50 बच्चे थे तो 50 में से 2 minus कर दिया तो 48 बचा ना क्यूंकि 2 students ऐसे हैं जिनको 10 से कम आया मुझे चाहिए कि 10 से जादा कितनों को आया तो मैं लिख दूँगा 48 students got 10 or more than 10 marks आया समझ में next है यह 36 इसके सामने आया देगो 36 तो 36 क्या है कितने ऐसे बच्चे हैं जिनको 20 marks से जादा आया more than 20 तो 36 ऐसे students है who got 20 or more than 20 marks and then यह 16 जो आया which is nothing but 16 more than or equal to जो भी got 30 or more than 30 marks उनको 30 आया या 30 से जादा आया इतने ही बच्चे है न 16 दिख रहा है इतर मैच हो रहा है 16 बच्चों को 30 से 40 के बीच में आया था तो यही 16 बच्चे हैं जिनको 30 से जादा marks आया या 30 आया याद है न 30 आया तो इसमें नहीं आता यहाँ पर inclusive याद है 30 आया तो लोग इधर आते हैं तो यह हो बच्चे तो more than मतलब जब भी आप more than निकालने की कोशिश करते हैं lower limit से तो आप cumulative frequency more than type का यूज करते हैं बहुत ही simple है यह यह भी हम लोग फटा फट से equation एक example ले लेते हैं यह example कराऊं क्या है solve इधर देख लो 10 से 12, 12 से 14, 14 से 16, 16 से 18 एज दिया हुआ है टैली माक्स दिया है देखो 5 प्लस 4, now फिर यह 5, 5, 5, 5 20 प्लस 3, 23 तो यह इधर 23 आगया है यह frequency है बच्चो फिर next क्या है देखो 5 प्लस 5, 10 प्लस 3, 13 तो यहाँ पे आएगा 13 next is यह 5 तो इधर 5 दिया हुआ है अभी हमको निकालना है equal to lower और more than lower limit मतलब या तो वो 10 है या 10 से ज़ादा है equal to lower limit और more than lower limit more than मतलब ज़ादा next में कहाएगा या तो वो 12 है या 12 से ज़ादा है अब देखो 23 बच्चों को 12 से ज़ादा marks आएं यहाँ पे लेकिन यह सारे बच्चे जो है इनको भी तो 12 से ज़ादा marks आएं तो जब भी more than निकालते हैं तो मैंने उपर जो method से या वो यूज करने का directly जो यहाँ पे total आया वो यहाँ पे copy कर लेने का 50 ओके फिर next में क्या आएगा यहाँ पे यह 50 नीचे आजाएगा और minus यह यहाँ पे जो था वो इधर आजाएगा तो आप लिखेंगे 50 minus 9 41 फिर क्या करेंगे यह जो 41 है वो इधर आएगा minus बाजू में यह frequency यहाँ पे आएगा 41 minus 23 कितना आएगा 18 आएगा तो 18 लिखते है फिर यह 18 यहाँ पे नीचे आएगा यह 13 यहाँ पे minus होगा तो आजाएगा 18 minus 13 which is nothing but 5 तो यह number क्या denote कर रहा है यह जो 5 आया answer it is people who got 16 ठीक है equal to lower limit 16 equal है या 16 से जादा ऐसे बच्चे हैं कितने हैं 5 है तो इसलिए देखो 5 ही आया समझा more than type वाला क्या करता है more than type calculate करता है कि इस से जादा कितने बच्चों का आया ठीक है यहाँ पे बहुत easy था यहाँ पे more than type क्या आता था 0 marks से जादा कितने बच्चों का आया total class में 50 बच्चे थे all 50 questions all 50 students will get more than 0 marks फिर यह वाला क्या था कितने बच्चों को 10 या 10 से जादा आया तो दो ही बच्चे थे जिनको 10 से कमाया था तो total 50 बच्चे में से 2 को minus कर दो तो 48 आया दिख रहा है यह 50 ऐसे ही आया minus यह यहाँ से 2 फिर यह 48 इदर आया यह 12 minus फिर बताओ क्या आएगा यह 36 इदर आएगा यह 20 यहाँ पर minus ओके अब आप देखेंगे ना तो यहाँ पर इसको 50 minus 0 लिख सकते थे आप देखो ऐसे लिखो 50 यह 50 यहाँ से minus 0 क्योंकि उपर कुछ ही नहीं ना इसके उपर से minus आता है तो यहाँ पर दिया है complete the following cumulative frequency table class दिया हुआ है frequency दिया हुआ है more than or equal to type cumulative frequency बुला है more than type ठीक है कैसे करते हैं यह जो भी तर नंबर है सीधा यहाँ पर copy कर लिया तो यहाँ पर मैं लिख लिया 87 ठीक है फिर नीचे क्या आएगा यहाँ पर नीचे आएगा 55, 65, 75, 85 और 87 मतलब 40 प्लस 2 42 आजाएगा न माइनस करके देखो यहाँ पर 87 माइनस 45, 7 माइनस 52, 8 मैनस 44, 42 अभी 42 क्या आएगा यहाँ पर नीचे आजाएगा माइनस, माइनस के बाद यहाँ पर क्या आएगा यह जो भी नंबर है यहाँ पर वो इधर आजाएगा तो मैं लिख दूँगा 19 पर टो माइनस 19 कितना हो जाएगा एक लेंगे तो 20 और 22 होता है तो 13 आजाएगा ना 12 माइनस 93, 3 माइनस 1, 2 माइनस करके देख लो फिर यह 23 जो है वो हम लोग फिर से यहाँ पर लिख देंगे माइनस, माइनस क्या होगा यह 16, ठीक है तो यहाँ पर लिख दिया 16, 23 माइनस 16 आजाएगा 7 फिर यहाँ पर लिख देंगे 7 माइनस यह जो भी उपर था वो यहाँ पर आजाएगा 2, 7-2 आ जाएगा 5, और हो गया कम, दिख रहा है यहाँ पे 5 है, तो यहाँ पे भी last वादा 5 मैच हो रहा है, और इसमें कैसा था, less than type में हम लोग जब कर रहे थे, तब यहाँ पे जो total आता था, वो total के साथ मैच होता था इसमें actually मैं भी जब school में था न, मुझे क्या confusion होता था, मुझे समझ ही नहीं आता था कि less than क्या है, और more than क्या है मुझे जो सिखा रहे थे, उन्होंने बताए ही नहीं था less than का मतलब क्या होता है, तो मैंने आपको meaning समझा है, less than, clearly समझ में आना चाहिए, less than हमेशा upper वाले से होता है, less का opposite क्या होता है देखो, less than less का opposite क्या आप सोच सकते हो दिमाग में, upper limit, upper होता है ठीक है, तो ये जो number है न, वो क्या बता रहा है आपको less than upper limit, upper limit क्या है 153, तो ऐसे कितने लोग हैं, जिनको 153 से कम करूं क्या calculate, यही same table में more than calculate करूंगा, तो आपको शायद clear हो जाए, चलो करते हैं इसी में more than तो ये same question मैंने यहापे copy कर लिया और more than type calculate कर ठीक है, दिमाग लगाओ more than मतलब क्या, more than हमेशा lower limit से होगा, तो ऐसे कितने बच्चे हैं, जिनका height 150 से जादा है, यह 5 का तो 150 से जादा ही होगा यह 7 का भी 150 से जादा होगा क्योंकि यह लोग का height 153 से 156 से बीच में है, अगर इनका height 153 से 156 से बीच में है, तो 150 से तो जादा ही होगा वैसे इनका भी जादा होगा इनका भी जादा होगा, इनका भी जादा होगा, इनका भी जादा होगा, तो ये सारे बच्चों का हीट, टोटल कितना है, 45, 45 बच्चों का हीट, 150 से तो जादा ही होगा न, इसलिए जब भी more than करूँगा, more than क्या बोल रहा है, more than 150 कितने लोग है, 45 लोग है, तो चुप चाप यहां पर 45 लिखते हैं, फिर next क्या करते हैं, यह 45 ऐसे ही copy करते हैं, minus, यह जो भी इधर 5 था, इसको मत देखो, अब इसको hide कर दो, सिर्फ frequency देखने का है, यह 5 जो है वो इधर आ जाएगा, 45 minus 5 क्या आएगा, 40, फिर यहां पर आजाएगा, 40 minus, यहां पर minus में क्या आएगा, ज यह क्यों आ रहा है, वो समझना important है, देखो यहां पर, यह 40 क्या बोल रहा है, 40 ऐसे बच्चे हैं, जिनका height more than 153, more than जो लिखा है, वो more than हमेशा lower limit होता है, ठीक है, 156 से जादा नहीं, वो तो upper limit है न, more than, more का opposite आप ऐसे सोच सकते हो, more मतलब जादा, तो more किससे होगा, lower से, more का opposite, lower, ऐसे imagine कर सकते हो, more का opposite, less होता है, बट less और lower आपको same word लगता है न, वैसे, तो यह बच्चे वो है, 40 बच्चे ऐसे हैं, जिनका height 153 cm से जादा है, कैसे बता जला, क्योंकि देखो, 5 बच्चे ऐसे हैं, जिनका height 153 से तो कम ही आने वाल है, तो 45 में से 5 minus कर दो, तो ब 10, 18 minus 10 कितना आना चाहिए, 8, फिर 8 यहाँ पर आजाएगा, 8 minus, क्या है यहाँ पर, 5, 8 minus 5 क्या आजाएगा, 3, देख लो यहाँ पर, यह 3 है, यहाँ पर 3 है, मैच हो रहा है, मतलब, उपर अच्छा चांसे कि आपने mistake नहीं किया, ठीक है, तो more than type में, आप सीधा 45 यहाँ पर frequency हो, देख हो, 7, 15, यह 10, और यह 5 और last में, जो है, वो match होना चाहिए, less than type में कैसे करते थे, जो इधर है, same number यहाँ अधर copy कर दिया, फिर इस में, यह add कर दिया, देख हो, 7 यहाँ पर add हो रहा है, 15 यहाँ पर add हो रहा है, 10 यहाँ पर यहाँ पर यह यहाँ पर यह, पहला number में आ गया less than type frequency और more than type frequency का मतलब क्या था और निकालते कैसे हैं ठीक है तो हमने एक ही question में मैंने आपको दोनों भी करके बताती है चलो और question solve करते हैं इस पर second तो हमने देख लिए already copy करना है notebook में यह वाला यह पूछा नहीं है अब लेकिन उनको तो पता नहीं है टेबल तो हमको अल्रड़ी बनाने आता है हमने 7.3 में already table बना लिया है यह को यहां पर दिया है the data is given for 62 students in a certain class regarding their mathematics marks out of 100 so हम यह से maths में कितने marks आये 62 students के marks लिखे हुए classes लेने बोला है 0-10, 10-20, 20-30, 30-40, 40-50, 50-60 कितने marks का पर है 100 तो हम लोग 60-70, 70-80, 80-90, 90-100 तक जाएंगे क्योंकि उससे जादा तो किसे को आएगा नहीं देखो है फिर 97 दिख रहा है मुझे उससे जादा दिख तो नहीं रहा तो हम लोग 90-100 तक का class लेंगे फिर उसका टैली marks दालेंगे 62 के 62 बच्चे cover करेंगे फिर उसके बाद cumulative frequency table more than type का बनाएंगे more than type है ठीक है more than चलो इसका frequency distribution table बनाते हैं यह question में जो data दिया है यहाँ पर मैंने copy कर लिया class भी question में दियू भी थी 0-10, 10-20, ऐसे करकर 20-30, 30-40 last में 90-100 तक आएगी because 100 marks था maximum ठीक है उसके बादे में tally marks फिर frequency यह हमने यहाँ तक का table 7.3 में अल्रेडी बना लिया है नया क्या है यह वाला more than और equal to type cumulative frequency यह पूछा गया है लेकिन पहले हमको tally marks दालके बनाना पड़ेगा तो हम लोग 0-10 चेक करते हैं कितने बच्चों को आया 0-10 ठीक है 0-10 में क्या क्या आएगा 10 किसमें आएगा बताओ 10 इसी में आएगा कि इस साइड आएगा 10 इसमें आएगा ठीक है तो यहाँ पे 0 से लेके 10 तक तो 9 तक जो marks होंगे वो यहाँ पे आएगे तो देखो 0 से लेके 9 कौन कौन है भाई इधर 1 दिख गया 9 फिर एक और अच्छा बच्चा है जिसको 7 आये हैं फिर एक और बच्चा है जिसको 5 आये हैं और कोई मुझे नहीं दिख रहा आप लोग को दिख रहा है क्या तो total ऐस एक दो तीन टैलिमार्क्स डाल दिये है और इसका frequency डाल दिया 3 ठीक है वैसे ही मैं अभी calculate करूँगा next वारा frequency next वारा frequency क्या आएगा देखो 10 से लेके 20 तक तो जिसको 10 आया वो भी इसमें आएगा लेकिन 20 इसमें नहीं आएगा पहली लाइन में मुझे 10 दिख गया गलती से 20 मत ले लेना 20 इधर नहीं इसमें आएगा 7.3 का वीडियो देखा है तो आपको बराबर समझ में आ रहा होगा फिर next देखो ये लाइन में 10 से लेके 20 कोई नहीं है ये लाइन में 11 दिख गया 10 से 20 में आएगा नहीं उसके बाद कोई नहीं है इधर जब मैं जा रहा हो तो ये 17 दिख गया मुझे यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर गया इधर कोई नहीं इधर कोई नहीं तो यहाँ पर भ 20 के भी 123 ऐसे तीन बच्चे ऐसे करकर के आपको पूरा टेबल बनाना है यह आना चाहिए आपको चलो वीडियो पॉस करो फटा फट से बनाओ उपर डेटा दिया हुआ है टेक्स्टूक में वह देखके आपको क्लास में डालना है मैं अलग-अलग कलर रूँगा उपर ताकि आप लोग मैच कर सकें तो यहां पर देखो मस्त एकदम रंगोली बनाई है मैंने यह ग्रीन कलर का 0 to 10 देख रहा है ग्रीन यह तीन नंबर है फिर यह पिंक कलर 10 to 20 देखो यहां पर तो यह देखके आपको समझ में आ जाएगा कौन सा नंबर आपने किसमें लेना है ठीक है एक बार यह देख लो आपको exactly यह टेबल आना चाहिए values का frequency देखो total 62 आएगा और यह सारी values होंगी मैं देखो यहां पर यह ब्लू कलर का box बना है तो ब्लू कलर के box में जो भी 7280 है वो सब डाले इसके marks नहीं मिलते हैं colorful करने का क्योंकि आप तो colorful कर भी नहीं पाएंगे exam paper म अब बस आप मेरे से check करके verify कर सके कौन सा number किसमें आ रहा है इसलिए मैंने इसा किया ठीक है चेक कर लो देखो यहां पर यह वाइलेट कलर का 9200 है ना तो वाइलेट कलर का 9200 कहां दिख रहा है आपको cancel किया वा देखो 95 90 और 97 तीन ही है फिर pink color का 82 90 square किया हुआ देखो circle बना टेबल बना दिया तो यह पूरा डेटा जो इतना सारा दिया है वो टेबल में ऐसे लिख दिया अब हम लोग को उसमें बोला है more than or equal to type cumulative frequency चीए ना question देखना एक बार फिर से मैंने सीधा यह numbers copy कर लिए वहाँ पर देखो क्या बोला है पहले frequency distribution टेबल बनाना है वो तो हमने बना लिया अल्रेडी उसके बाद बोला है prepare cumulative frequency टेबल कुणसा more than or equal to type ठीक है तो more than or equal to type बनाना है तो हम लोग यहाँ पे more than or equal to type का cumulative frequency टेबल बना देगी उसमें क्या करते है more than में सबसे पहले यह जो सबसे बड़ा है more मतलब जो बड़ा maximum तो सीधा नीचे से शुरू करते ह यहाँ पर 62 लिख दूँगा मैं तो इदर आ गया 62 फिर ए 62 इदर आ जाएगा minus minus क्या यह त्री जो उपर हो तो यहाँ पर आ जाएगा 3 62-3 कितना हो जाएगा 59 59 यहाँ पर लिख देने का minus 59 में से क्या minus होगा यह वाला 3 दिखो एसे नीचे आता जाएगा यह आ जाएगा 15- 59-3 56 फिर 56 माइनस यह वाला 9 तो यहाँ पर आ जाएगा 56-9 विच इस 47 फिर 47 माइनस यह वाला 9 47-9 कितना हो जाएगा 38 ओके आ जाएगा ना यह फिर यहाँ पर यह 38 नीचे आएगा minus यह 13 तो 38-13 आजाएगा 25 फिर यह 25 नीचे आएगा minus यह वाला 6 तो 25-6 आजाएगा 19 फिर 19- यह वाला 5 19-5 हो जाएगा 14 फिर यह लिलिया 14 माइनस यह वाला 6 फिर 14-6 आएगा 8 फिर 8- यह वाला 5 इदर 8-5 किया तो equal to 3 दिख रहा है यहाँ पर जो था सेम आ गया मतलब अच्छा जान से के ऊपर कोई mistake नहीं हुआ है खतम बन गया more than or equal to type cumulative frequency का table क्लियर जी समझ में आता है ना इसमें देखो 0 से जादा more than 0 कितने बच्चों का आया 62 students लोगों ने exam दिया था सारे 62 को 0 से तो जादा ही आया हुआ ठीक है वैसे ही 10 से जादा कितने बच्चों का आया सिर्फ 3 बच्चे थे जिनको 10 से कम marks आया था तो 62 में से 3 निकाल लो 59 ऐसे करके पूरा table बन गया ठीक है वो logic था लेकिन समझाना है table कैसे बनाया खतम यहीं पर हो गया यह question ओके अभी इसमें नीचे कुछ question पुछे गया है उनका answer दे रहा है यह questions जो नीचे दिये हैं मैं थोड़ा उसको उपर drag कर रहा हूं यह total के उपर पहला question दिया है how many students obtained marks 40 और above 40 above 40 मतलब more than 40 है ना above का मतलब more ही हो गया ना तो 40 या more than 40 देखो कहां पर है यहां पर 40 या 40 से जाधा 40 इसमें नहीं आता यहां पर 30 से 30 नहीं नहीं आता है तो 40 या 40 से जाधा निकालना है तो देखो यह रहा value यही है ना more than और equal to 40 मतलब equal to या 40 से जाधा तो 40 या 40 से जादा यहां पर है 38 बच्चे तो यहां पर आंसर लिख दिया भाई तेरा आंसर है 38 students नेक्स पूछा है How many students obtained marks 90 और अबाव 90 यह मतले ना गलती से 90 या 90 से जादा यह वाला है तो कितने बच्चे हैं देखो यहां पर 3 ठीक है तो यहां पर यह 3 लिख देंगे 90 या 90 से जादा 90 यह भाई 3 Next है How many students obtained marks 60 और अबाव 60 देखो 60 इधर इधर दोनों दिख रहा है यह वाला देखने का 60 या 60 से जादा यहां पर आएगा 19 बच्चे हैं तो यहां पर लिख दिया 19 students Next है What is the cumulative frequency of equal to और more than type of class 0 to 10 0 to 10 यह रहा और more than type का उसका cumulative frequency हमने निकाला है 62 तो यहां पर इस कान से लिख देने का 62 students या फिर उसने cumulative frequency पूछा हैं तो खाल ही 62 लिखो यह ना number है 62 students नहीं पूछा है आया समझ मैं easy था ना काफी इसमें difficult part कौन सा है इसमें difficult part है यह पूरा table बनाना यह जो करते हैं हम लोग वो मेहनत वाला काम है क्योंकि इसमें mistake हो जागा यह plus minus में तो mistake होने नहीं वाला क्योंकि इसमें तो आपके पास पता है कि यह और यह match होना चीए end में नहीं हो आ मतलब उपर कोई गलती कर दिया लेकिन यह tally marks बनाना यह नंबर लिखना यहां पर क्या value कहीं नगा ही miss हो जाती है ठीक है इसलिए पहले tally marks पूरा बन गया फिर ही यह frequency लिखने का ओके तो यह हो गया अपना question number 3 अभी question 4 देखते हैं चलो कर लो copy notebook में फटा फट से आया ना समझ में फूर्थ question में देखो क्या दिया है using the data in example 3 above मतलब यही पूरा data जो example 3 में दिया था मतलब frequency का same table आएगा prepare less than type cumulative frequency table हमने उपर कौन सा बनाया था more than type यहां पर क्या बनाने बोला है less than type cumulative frequency table and answer the following questions कुछ questions दिया हुए तो पहले less than type cumulative frequency table बनाते है कैसे आएगा देखो यहां पर मैंने more than type का already बना दिया है तो यही column सिफ मुझे erase करना है और यह सब कुछ सेम रखना है तो देखो मैंने यह वाला column erase कर दिया और उपर लिख दिया less than type cumulative frequency बाकि यह सब तो पहले वाले यह वो तो आएगा ही नीचे प्लस यह जो value है वो भी आजाएगा 3 प्लस 3 इक्वल टू 6 फिर यहां पर नीचे 6 ले रहने का यह वाला ठीक है 6 में क्या add करेंगे प्लस यह जो इदर 9 है वो आला 6 प्लस 9 आजाएगा 15 फिर 15 में प्लस करेंगे यह वाला 9 15 प्लस 9 आजाएगा 24 फिर 24 नीचे लिखेंगे 24 में क्या प्लस करेंगे यह वाला 13 तो 24 प्लस 13 आजाएगा 37 फिर यहां पर 37 लिख देंगे 37 प्लस यह वाला 6 तो मुझे मिलेगा 37 प्लस 6 इक्वल टू 43 यहां पर आएगा 43 प्लस यह वाला 5 तो आजाएगा 43 प्लस 5 48 यहां पर आएगा 48 प्लस यह वाला 6 तो आजाएगा 54 इदर आजाएगा 54 प्लस यह वाला 5 तो मुझे मिलेगा 59 फिर यहां पर मिलेगा 59 प्लस यह वाला 3 तो यह आजाएगा 59 प्लस 3 विच इस इक्वल टो 62 आया समझ में देखो एंड में 62 था तो यहां पर 62 आया यह हमने कौन सा टेबल बनाया less than type cumulative frequency इस पर भी नीचे देखो चार questions पूछा हुआ है यह question थोड़ा उपर shift कर रहा हूं मैं ताकि हमको देखे क्या लिखा है देखो पहला question है how many students obtained less than 40 marks less than 40 मतलब यहां पर देखो 40 से कम 40 से कम कितने बच्चे है 24 देख रहा है यह वाली line 24 बच्चे है तो यहां पर क्या आजाएगा 24 students how many students obtained less than 10 marks 10 इधर देखो इधर भी है less than हमेशा अपर से होता है less का opposite upper less than हमेशा इधर देखने का ठीक है 10 अपर में तो less than 10 marks less than 10 marks यहां पर है 3 students next question है how many students obtained less than 60 marks less than 60 यहां पर आएगा यह वाली line में इधर रहा 43 ठीक है अच्छा मुझे बताओ less than 60 में directly ऐसे क्यों नहीं बोला frequency less than 60 मतलब 6 बच्चे यह 6 frequency क्या होता है खाली frequency मतलब यह 60 यह 50 या 60 के बीच में कितने marks है 6 उसने क्या पूछा है less than 60 तो less than 60 में सारे बच्चे आएगे ठीक है इसलिए cumulative frequency आएगा इसलिए यहां पर 43 लेगा find the cumulative frequency of the class 50 to 60 यह रहा 50 to 60 उसका cumulative frequency कितना है 43 तो यहां पर लिख देंगे 43 यह सब students है 43 students यह भी students यह भी students ओके और लास्ट वाला frequency पूछा cumulative वाला तो लिख दिया 43 आया समझ में मस था न यह भी इसमें हम लोग ने same data पे एक more than टाइप किया और एक less than टाइप किया और उसके उपर 4-4 questions आंसर किया बच्चों यह practice करना बहुत ज़रूरी है नहीं तो आपको less than और more than में बहुत confusion होगा याद रखो less than हमेशा अपर से होता है less का opposite अपर तो less than हमेशा अपर से होता है और more than हमेशा lower से होता है ठीक है आया समझ में चलो copy कर लो यह भी notebook में फिटा फट से हो गया तो आज का lecture यहीं पर खितम कर दें आज मैंने आपको practice at 7.4 का question number 1 कर आया फिर question number 2 कर आया फिर question number 3 and question number 4 और इसी के साथ हमारा practice set 7.4 हो गया खतम ठीक है तो यह chapter के 4 practice set मेंने अल्रेड़ी कर दी है वीडियो पसंद आया तो like करें लिंक अपने दोस्तों के साथ share करें ताकि उनको भी less than अपर और more than lower वाला अच्छे जमझ में आ जाए अगर आपने चैनल को subscribe कर दिया है तो thank you नहीं किया है तो क्यों wait कर रहे हो कर दो subscribe यहाँ पे हर एक टाइप के problem का detail explanation दिया जाएगा बेल आइकन पर भी क्लिक कर दो ताकि जैसे ही में next video upload करूँ आपको notification आए और आपको important lecture मिस न करें comments मुझे जरूर बताएं कि आपको यह video कैसा लगा thank you so much for watching this video